आदियन आदियन अंत अपार मुझ में व्यक्त सकल संसार जट्टा गंग गल मुझ में व्यक्त सकल संसार जट्टा गंग गल मुझ कपार्ज गोर अगोरी माकाल सगल भुवन त्रिलोक प्रकासा रिथ्या चिरंतन नगरी राचा विश्वनादवू मजानवाजिं मुझको प्रियमोरी नगरी काजिं चिरप्रकाच का नोतन विस्तार आलोकित भयासंसार इस वईभव का देख प्रसा करे विरोही हाहाँ सनातन पर प्राहार हुआ कुछ पल को अनकार हुआ त्रिलोकों से उठी हुकार तोहरे भक्तों की यही पुकार जागा जागा है मसानवासी सुम्रे तोहे तोरी नगरी कासी तिर मैं कह दय में जागा नवस्री जन फिर करने लागा सत्यका इर परचम लहराया स्वर्ण यूग को फिर वाप सलाया काल के परे आदी गुरु शिव की चेतना से प्रकाशित शाश्वत सनातन नगरी काशी काशी का सबसे प्रमक केंद्र है शिरी काशी विश्वनात मंदिर द्वादश जोतर लिंगों में से एक काशी विश्वेश्वर के दरशन करने हर वर्ष करोणो श्रद्धालू विश्व के कोने कोने से काशी आते हैं बारवी शताबदी में जब सनातन संस्कृती का सूर्य अपने चर्मोत कर्ष पर था तब सर्व प्रथम कुष आतताईयों की कुद्रिष्टी काशी पपड़ी और काल के वजर को स्वैम महाकाल को भी जिलना पड़ा। परंतु इस रक्त रंजित काल में भी अदम्य आस्थावानों ने काशी विश्वनात मंदिर की जियोती को अखंड बनाये रखा। जिसमें सबसे प्रमुक भुमिका निभाई इंदोर की महारानी अहिल्या बाई हुलकर ने जिन्होंने 1777 में शिरीकाशी विश्वनात मंदिर का भव्य निर्मान कराया। महाराजा रंजी सिंग ने 1835 में मंदिर के शिखर को स्वन मंदित करवाया। अपने नए मंदिर में प्रतिष्टित बाबा विश्वनात पुना पूरे विश्व से अपने भगतों को आकर्शित करने लगे। समय के साथ शधालूं के जन सहलाब के समक्ष काशी की गलियां संकरी पढ़ने लगी। प्राचीन मंदिर अतिक्रमण में चिपते चले गए और बाबा विश्वनात का दर्शन भगतों के लिए दुर्गम होता चला गया। 1916 में जब महात्मा गांधी काशी विश्वनात का दर्शन करने आये तो इस शेत्र को देखकर उनका मन बहुत व्यथित हुआ। काशी हिंदू विश्व विद्याले में अपने वक्तविय में अपनी इस पीड़ा को व्यक्त करने से वो अपने आपको रोक नहीं पाए। प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी ने काशी का जन प्रतिनिधी मनने के बाद अपने परिश्रम की परकाश्था और द्रड इच्छा शक्ती से काशी के सर्वांगीन सर्व स्परशी और सर्व समावेशी विकास की अभुत पूर्व यात्रा प्रानम की। प्राचीन काल में मागंगा से जल भर कर सीधे बाबा विश्वनात को अर्पित करने की परंपरा थी जो कालांतर में अनियोजित निर्मान के कारण अवरुद्ध हो गए। प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी जी ने लोक आस्था से जुड़ी इस विशिष्ट प्रथा को पुनर जीवित करने का निर्मने लेते हुए मागंगा को बाबा काशी विश्वनात से पुना मिलाने का संकल्प लिया। जब मैं राजरीती में नहीं था, तब भी जब यहां आता था, कई बार आया, लेकिन लग रहा था कि यहां कुछ करना चाहिए, होना चाहिए। लेकिन पता नहीं, शायद भोले बाबा ने ताई किया होगा, बेटे बाते बहुत करते हो, आप इधर करके दिखाओ। शंकरो महदेवदेव, शंकरो महदेवदेव, सेवक सब जाके, शंकरो महदेवदेव जब सबसे पहले प्रधान मंत्री ने जब मुझे समझाया, तो एक काघज निकालके उन्होंने अपने पैन से पहले ड्राइंग बनाया। पले गंगा से होते हुए चड़के पिलग्रिम्स उपर आ सके और ऐसे बनाना है कि उनका मन प्रफुलित हो जाए। परंतु सामने थी चिनोतियों की विशाल परवत श्रिंख लाएं। पांश लाग स्क्वैर फिट में विस्तारेत काशी विश्वना धाम परियोजना को बनाने के लिए आवश्यक था एक हजार से ज्यादा भवन मालिकों को स्थानां तरण के लिए सम्मान पूर्वक सैमत कराना, अतिक्रमित मंदिरों को मुक्त कराना, सघन आबादी की बीच जरजर हो चुके प्राचीन मंदिरों को बचाते हुए संक्षिप्त समय में नव निर्मान कराना। ऐसी चिनोती पून परियोजना को अवरोधों और मुकद्मों से मुक्त रखने के लिए माननीय प्रधान मंतरी ने समवाद और समनवे का अदभुत मंतर दिया। उनकी इस दूर दृष्टी से बाबा का धाम तीजी से अपनी पूनता की ओर बढ़ने लगा। कौन ऐसा भरती होगा जो अपने जीवन में एक बार कासी और मागंगा की दर्शन और श्नान करने का औसरन अपने मन में समेटे हुए हो। उस प्रकार की सुविधा देना उस प्रकार का सुरूप भी देना है। और मज़े लगता है कि ये प्रधानमंत्री मोदी जी के आने के बाद इस संभव हो पाया है। इस जटल परियोजना की प्लानिंग, डिजाइनिंग और आर्किटेक्चर में पग पग पर माननी ये प्रधानमंत्री ने अपना सपष्ट दृष्टिकोन रखा। उनके मार्ग दरशन में पूरा परिसर दिव्यांगों के लिए सुगम्य बनाया गया। करोना काल में भी विकार्य की प्रगती का उनलाइन अवलोकन करते रहे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का निश्य अटल था और बाबा विश्वनात पर विश्वास अडिग। गौरि बसत सदासंग भास्मल सतांग अंग सीसगंग केगरंग भाहन विशभागे। शंकर महदेव देव। लोग काशी आते हैं उसका मूल कारण काशी भिश्वनात महदेव के पती अपार सत्धा है। उस आस्था को बल मिलेगा हमारे मंदिरों की रक्षा कैसे हो व्यवस्ता कैसे हो उसका एक मोडल तयार होगा। पुरा तत्वियक चीजों को बचाय रखते हुए। उसकी आतमा को वैसे ही बरकनार रखते हुए। आधुनिकता कैसे लाई जा सकती है। जवस्ताएं आधुनिक कैसे बढाई जा सकती है। इसका एक बहुत ही अच्छा मिलन इस परिशर के निर्मान कारिय में दिखाए देगा। समस्त विश्व के शिव भक्तों का स्वपन आज पून रूप ले चुका है। भगवान शिव का गंगा से मिलन पुना संभव हो गया है। इस भगीरत प्रयास की सबसे प्रमुक विशिष्टा ये है कि गत चार वर्षों की इस पूरी अवधी में कभी भी दर्शनार्थियों के दर्शन बाधित नहीं हुए और इस प्रक्रिया में जो प्राचीन मंदिर एवं विग्रह पाए गए उन्हें इस संकुल का भाग बनाकर परिसर की भविता और सुन्दर्ता को और भी सम्रिद्ध कर दिया गया। काशी विश्वनाद धाम काशी की अविनाशी परंपरा में नवचेतना का संचार करता है। भारत की इतिहास की इस प्राचीन पुस्तक में समस्त त्रासदियों के बाद अब जाकर एक स्वन्निम अध्याय जुड़ा है। और आज जब भारत के यशस्वी प्रधानमंत्री शिरी नरेंदर मुदी इसके नए स्वरूप का अनावरण कर रहे हैं। तो आईए हम सम मिलकर इस एतिहासिक उत्सव के साक्षी बने और महान सनातन संस्कृती की दिव्य प्रभा से पूरे विश्व को आलोकित करें। मनुबुद्य हंकार चित्ता निनाहं नच श्रोत्र जिव्य नच ध्रान नेत्रे। नचप्यो मभूमिर्न तेजो नवायोह। चिदानन्दरूपह शिवोहं शिवोहं। चिदानन्दरूपह शिवोहं शिवोहं।